हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel Storywithmunendra में। और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक ऐसे ही दिल को पहुँचने वाली कहानी जिसका नाम है Aapka Rajesh. मुझे उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगी। कहानी शुरू करने से पहले लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि ऐसी ही दिल को छू लेने वाली कहानी आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। Aapka Rajesh. सुबह के लगभग सात बजे होंगे। श्रीधर बिस्तर में पड़ा आधी अधूरी नींद में था। बाहर से किसी ने आवाज़ दी, श्रीधर, श्रीधर। श्रीधर ने शायद आवाज़ को पहचानते हुए झटपट एक चादर से खुद को लपेटा और बाहर वाले दरवाजे पर पहुंच गया। कौन? अरे राजेश, तू वहाँ क्या खड़ा कर रहा है? अंदर आ। कंधे पर हाथ रखते हुए वो अपने कमरे में ले गया। आंटी कैसी हैं? और बता, कब आया तू? बचपन के दोस्त को इतने दिनों बाद देखकर श्रीधर बहुत खुश था। अरे बोलने देगा तो बताऊंगा ना, पहले तू बता, आंटी नहीं दिख रही। इधर उधर देखकर राजेश ने कहा, सब ठीक है, माँ भी यहीं होंगी। माँ देखो राजेश आया है। तूने बताया नहीं आंटी कैसी हैं और छोटी? श्रीधर ने वापस दोहराते हुए पूछा। अरे यार सब ठीक है, माँ भी और छोटे भी, पर अब वो छोटी नहीं रही, बड़ी हो गई है, उसका रिश्ता तय हो गया है, उसके लिए ही तो आया हूँ। लड़के वाले अगले महीने शादी करने की कह रहे हैं, मेरा तो मुश्किल होगा आना। तू तो जानता ही है अभी हालात ठीक नहीं है, बॉर्डर पर मेरी तैनाती है, परसों वापस जा रहा हूँ। राजेश ने एक ही सांस में सब कुछ कह डाला। अरे यार के होते हुए तू चिंता क्यों करता है, वो मेरी भी तो बहन है, श्रीधर ने राजेश के कंधे को थपथपाते हुए कहा। इसीलिए तो ये काम मैं तुझे सौंपने आया हूँ। मैं परसों शाम को चला जाऊँगा, तू सुबह ही आ जाना और सारा कुछ समझ लेना। राजेश निश्चिंत सा होकर बोला। हाँ यार मैं आ जाऊँगा, बहुत दिनों से तेरे घर गया भी नहीं हूँ, श्रीधर ने विश्वास जताते हुए कहा। बस यार तुझसे ये सब कहने के लिए ही मैं यहाँ आया हूँ। आंटी नज़र नहीं आ रही? राजेश ने पूछा। माँ कहाँ हो? हाँ हाँ आ रही हूँ। कैसा है रे तू राजेश? तीन साल हो गए जब से फौज में गया है, आज देखा तुझे। घर में सब ठीक है ना? माँ ने चाय रखते हुए कहा। जी आंटी सब ठीक है, राजेश ने कहा। माँ छोटी का रिश्ता तय हो गया है, श्रीधर खुश होकर बोला। अच्छा ये तो बड़ी खुशी की बात है, तुम दोनों बातें करो, मैं छत पर कपड़े डाल आती हूँ, कहकर माँ चली जाती है। हाँ अब बता, अब माँ चली गई ना, तेरी उसका क्या हुआ, मिला उससे या अभी नहीं? श्रीधर थोड़ा दबदबी आवाज़ में बोला। नहीं यार अभी नहीं मिला, जाने से पहले मिल लूँगा।
बात कुछ आगे बढ़ी, लगे हाथ ये भी पूछ लिया। अभी नहीं, पहले छोटी की शादी हो जाए फिर देखते हैं। अच्छा यार, अब मैं चलता हूँ, घर पहुँचने में भी दो घंटे लग जाएंगे, लेकिन तू टाइम पर पहुँच जाना, राजेश ने चाय की आखिरी चुस्की लेकर कहा। हाँ यार, ये भी कोई कहने की बात है क्या, तो चिंता मत कर, मैं टाइम से तेरे घर पहुँच जाऊँगा, श्रीधर ने राजेश को गले लगाते हुए कहा। अच्छा अब मैं चलता हूँ, राजेश कहकर चला गया। दो दिन बाद श्रीधर ने सुबह ही राजेश के घर जाने की तैयारी कर ली थी। घर से निकलते ही बस कुछ ही दूरी पर बस स्टैंड था। वहाँ से उसने रास्ते के लिए कुछ नमकीन और एक पानी की बोतल खरीदी। लगभग साढ़े ग्यारह बजे वो राजेश के घर पहुँच गया। दरवाज़ा खुला था तो वो बेधड़क आंगन तक पहुँच गया। किसी के आने की आहट सुनकर छोटी तुरंत आई और बरामदे में एक कोने को पकड़कर श्रीधर को देर तक निहारती रही। छोटी, कैसी है तू? श्रीधर ने कहा। भैया आप तो बहुत दिनों में आए हो। थोड़ा पास आकर रोने लगी। हाँ बस क्या बताऊं, पढ़ाई के चक्कर में ही रहता हूँ। आंटी कहाँ है? श्रीधर ने छोटी के सर पर हाथ रखते हुए कहा। आजा बेटा, कैसा है रे तू? आगे तुझे हमारी याद? आंटी कहकर रोने लगी थी। नहीं आंटी, बस ऐसे ही। अब तो आ गया हूँ ना। राजेश कहाँ है? बाजार गया है क्या? भैया राजेश तो दो महीने पहले ही शहीद हो गए, कहकर जोर से रोने लगी थी छोटी। क्या ये क्या कह रहे हो तुम? क्या बकवास कर रही है पगली? श्रीधर एकदम से चौंक कर बोला। हाँ बेटा, अपनी साड़ी के पल्लू से आंखों को खुश्क करती हुई आंटी ने कहा। ये आप क्या कह रहे हो आंटी? परसों राजेश मेरे घर आया था, काफ़ी देर तक बैठा रहा, हम दोनों ने खूब बातें की। मुझे ही तो उसने आज बुलाया यहाँ पर, कह रहा था कि छोटी का रिश्ता तय हो गया है, मैं रात को चला जाऊंगा वगैरह वगैरह, और शादी में शायद ना आ पाऊँ तो सब कुछ तुझे ही संभालना होगा। श्रीधर ने एक ही सांस में सब कुछ कह डाला। धीरे धीरे छोटी और सब नॉर्मल हो गए थे। श्रीधर भी बात को समझ चुका था। छोटी की शादी की भी सारी बातें सच थी। बेटा अब तू बता, अभी हमारे यहाँ इतना बड़ा हादसा हुआ और लड़के वाले अगले ही महीने छोटी की शादी करने की जिद कर रहे हैं। तेरे अंकल होते तो सब संभाल लेते। अब तो बेटा सब कुछ तुझे ही करना है। लड़के वालों के यहाँ जाकर तू ही बात कर, आंटी ने कहा। आंटी आप चिंता मत करो, मैं अभी वहाँ के लिए निकलता हूँ, जो भी उचित होगा वही बात करके लौटूंगा। बातों ही बातों में श्रीधर ने छोटी से लड़के वालों का पता भी ले लिया और थोड़ा सा पानी पीकर घर से निकलने लगा।
आंटी, आप चिंता मत करना, मैं सब संभाल लूँगा, समझ लेना Aapka Rajesh वापस आ गया है, कहता हुआ घर से बाहर जा रहा था। ये थी मेरी कहानी। दोस्तों, राजेश जैसी आत्मा कोई साधारण नहीं थी जिसने अपने फर्जों को शहादत के बाद भी निभाया। ऐसे देश के रखवालों, वीर सपूतों को हम देशवासी शत शत नमन करते हैं। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आपको कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आपका एक लाइक मेरी कहानी को और ज़्यादा निखार देगा। धन्यवाद।